हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं IOC के बारे में, IOC के डिविडेंड की एक्स डेट के बारे में। जो IOC की डिविडेंड कमाई का मौका है अब वो काफ़ी नज़दीक आता हुआ देखने को मिल रहा है। जैसा मैंने लिखा है यहाँ पे, मात्र एक दिन शेष है। बिल्कुल सही सुना आपने, सिर्फ वन डे लेफ्ट आपको रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में बात करेंगे IOC के डिविडेंड के बारे में, कब जो डिविडेंड का पैसा है वो बैंक अकाउंट में आता हुआ देखने को मिलेगा, बिकॉज इस पर काफ़ी comment होते हैं, तो वो भी आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ IOC के बारे में। तो IOC का अगर अभी आप करंट स्टॉक प्राइस देखेंगे तो 73.4 पे, अ, स्टॉक कारोबार करता हुआ देखने को मिल रहा है। एक लाख की मार्केट कैप की कंपनी है, जिसका अगर आप बुक वैल्यू देखेंगे तो 94 का है। तो सबसे बड़ी बात क्या है कि अभी अपनी बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है। 94.6 का बुक वैल्यू 94.5 पे आपको चल रहा है। हो सकता है कि बुक वैल्यू यहाँ पे अभी तक, अ, चेंज होता हुआ देखने को नहीं मिला, वो उसके रीजंस है। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि स्टॉक का अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो 20.4 का है। स-, अ, यहाँ पे कंपनी के सेल्स पे कंपनी का प्रॉफिट आप देखेंगे तो उन्नीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर करोड़ का आता हुआ देखने को मिला। इस बार का क्वार्टर डेफिनेटली थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग था, बट इस कंपनी की डिविडेंड डील, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, डिविडेंड डील जो है वो शानदार है 11.4% की। और अभी हम डिलीवर इस पे आने ही वाले हैं डिविडेंड के ऊपर। दूसरी बात क्या है कि कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू ढाई सौ रुपये आपको देखने को मिलेगी। And over and all company दोस्तों यहाँ पे ठीक ही नज़र आती है। ओके, कोई बहुत अच्छी यहाँ पर कह सकते हैं कंपनी के अंदर आपको रिटर्न्स भी इतने ज़्यादा ज़रूर देखने को नहीं मिल पाए, बट ओवरऑल कंपनी बुरी नहीं है, कंपनी बढ़िया आपको करती हुई देखने को मिलती है। फ्री कैश फ्लो कंपनी का सभी करीबन 1533 करोड़ का है और इंट्रिंसिक वैल्यू टू फिफ्टी रुपीज़ ज़रूर दिखा रहा है, बट अगर वो एडजस्टेड देखा जाए तो यहाँ पर ज़रूर स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है कि स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा आपको नीचे कारोबार करता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात क्या है कि यहाँ पर कंपनी के डिविडेंड की एक्स डेट नज़दीक है, लेकिन स्टॉक के अंदर क्या खरीदारी करनी चाहिए सबसे पहले, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है। बिकॉज जिस डेट की मैं बात कर रहा हूँ उससे एक दिन पहले आप चाहे तो खरीदारी भी कर सकते हैं डिविडेंड की एक्स डेट से पहले, और अगर आप खरीदते हैं then you are also eligible for the stock to get the dividend, right. So सबसे पहली बात तो देखिए, कंपनी जैसे मैंने कहा कि एक definitely high under valued company में से एक है। ज़रूर इस बार का क्वार्टर बहुत डिसअपॉइंटिंग रहता हुआ देखने को मिला। अगर इस बार आप देखेंगे तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो minus two seventy nine, two seventy nine crore के करीबन लॉस के यहाँ पे आसपास कंपनी का नेट प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिला। और ये कौन सा क्वार्टर की मैं बात कर रहा हूँ, अभी जून वाले क्वार्टर की बात कर रहा हूँ। सेल्स ज़रूर हर बार बढ़ती हुई देखने को मिली है, लेकिन इस बार के एक्सपेंसेस काफ़ी हो गए थे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आप देखेंगे तो कंपनी का काफ़ी नीचे आता हुआ देखने को मिला। साल भर साल जो करीबन ग्यारह हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ का कंपनी का कह सकते हैं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो कम होकर सिर्फ पाँच हज़ार सात सौ अट्ठारह करोड़ का रह गया। और क्वार्टर क्वार्टर भी आप देखेंगे तो fourteen thousand two hundred seventy three crore rupees का कंपनी का आपको यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिला था। तो डेफिनेटली जैसे मैंने कहा कि कंपनी इतनी ज़्यादा आपको बढ़िया नहीं कर पाई इस क्वार्टर के अंदर, बट अभी भी कंपनी बुरी नहीं है।
कंपनी का अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी डेफिनेटली 51.50 परसेंट है, जो हमेशा मेंटेन ही रहती है। एफ़ आई एस खरीदारी करते हुए देखने को मिले हैं लास्ट कुछ क्वार्टर के अंदर। ज़रूर इस क्वार्टर में थोड़ी सी स्टेक कम की है, मामूली सी। डी आई एस ने अपनी थोड़ी सी स्टेक बढ़ाई है, लेकिन लगातार आपको देखने को मिलेगा डी आई एस का भी स्टेक रहता है और गवर्नमेंट के करीबन पॉइंट वन वन परसेंट की हिस्सेदारी आपको देखने को मिलती है और पब्लिक की twenty eight point seven one. So as such IOC company बुरी नहीं है, जैसा मैंने आपको कहा IOC कंपनी बिल्कुल बुरी नहीं है। ज़रूर कह सकते हैं कि देखिए इतना बढ़िया रिटर्न डिलीवर नहीं कर पाया, बट मुझे लगता है कि आने वाले समय में बहुत बढ़िया कर सकती है। IOC की अगर share price के बारे में बात करता हूं तो डेफिनेटली लास्ट एक महीने के अंदर IOC का स्टॉक जो है वो 1.10 परसेंट आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है और लास्ट फाइव डेज में 2.30 परसेंट। तो मूवमेंट आपको आता हुआ देखने को मिला है। पचहत्तर के आसपास बार बार रुकता हुआ देखने को मिलता है, बट वो एक रेजिस्टेंस से अगर क्रॉस हो गया तो अस्सी रुपये के लेवल्स भी हमको दिख जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन जो आपका है कि क्या हम खरीदारी कर सकते हैं IOC इन लेवल्स पे, तो डेफिनेटली मेरी सलाह यही है कि इस स्टॉक के अंदर आप बाय कर सकते हैं। कंपनी शानदार है, कंपनी बढ़िया है और कंपनी अंडर वैल्यूड है, तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी बुरी नहीं है। लेकिन मैक्स रिटर्न्स भी आप देखेंगे तो 518 परसेंट दिखते हैं, जो इतने ज़्यादा नहीं है। इसके पीछे का साफ साफ एक रीज़न है कि देखिए सबसे पहले तो एक पीएसयू स्टॉक है, ज़्यादा चलता हुआ देखने को मिला नहीं है और हाल फिलहाल में क्यों चलता हुआ देखने को नहीं मिला है, बिकॉज काफ़ी दिक्कतें आती हुई देखने को मिली है ऑयल कंपनीज को स्पेशली, और उसका सामना इसको भी करना पड़ा है। बट ओवरऑल जैसे मैंने कहा लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी बुरी नहीं है, डिविडेंड डील काफ़ी ज़्यादा शानदार है और ये यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं आखिर में डिविडेंड के बारे में कि डिविडेंड किन किन को मिलता हुआ देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स याद रखिएगा 11 तारीख, 11 तारीख वो तारीख है जिस दिन आपको यहाँ पे फाइनल डिविडेंड जो है कंपनी का वो आता हुआ देखने को मिलेगा। या एक्स डेट इसकी याद रखिएगा इलेवेंथ है, इलेवेंथ आपको देखने को मिलेगा, वो डेट है जब आपको फाइनल डिविडेंड मिलता हुआ देखने को मिलेगा। कितना, दो रुपये चालीस पैसे प्रति शेयर। अगर आपके पास इसका एक शेयर भी है तो आपको दो रुपये चालीस पैसे मिलता हुआ देखने को मिलेगा। सौ शेयर है तो दो सौ चालीस रुपये, हज़ार शेयर है तो दो हज़ार चार सौ रुपये। सो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि यहाँ पर अगर कंपनी का डिविडेंड अच्छा आपको आता हुआ देखने को मिलता है तो क्या पार्टिसिपेशन दिखाना चाहिए? पार्टिसिपेशन दिखा सकते हैं। आपके पास याद रखिएगा आखिरी मौका है शेयर को खरीदने का 10 तारीख को। कल तो मार्केट बंद है, 9 तारीख है, आज 8 तारीख को वीडियो में बना रहा हूँ, तो 9 तारीख तो देखिए कल मार्केट बंद है, तो कल आपके पास आखिरी डेट रहे, कल तो छुट्टी है, देन यहाँ पे टेंथ यानी वेडनेसडे को 10 तारीख को आपके पास आखिरी मौका रहेगा। अगर आप 10 तारीख को खरीद लेते हैं तो याद रखिएगा 11 तारीख को आप एलिजिबल रहेंगे क्योंकि एक्स डेट है, और 12 तारीख को रिकॉर्ड है, तो उसके कारण आपका जो टी वन टी टू का लफड़ा पूरा चल जाएगा। और 12 तारीख को याद रखिएगा इसकी RECORD DATE है। 11 तारीख को क्या है, एक्स डेट, 12 तारीख को क्या है, RECORD DATE. तो RECORD DATE में आपका नाम रिकॉर्ड हो जाएगा। 12 तारीख तक बेचना नहीं है शेयर को, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। 12 तारीख को RECORD DATE है, 11 तारीख को एक्स डेट है, और अगर आप 10 तारीख को खरीद लेते हैं देन यहाँ पे आप एलिजिबल रहेंगे इसके डिविडेंड के लिए। ज़रूर मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि कभी भी कोई शेयर डिविडेंड के मामले में खरीदना चाहिए, स्प्लिट के मामले में खरीदना चाहिए, बोनस के बारे में खरीदना चाहिए, लेकिन जैसे मैंने देखा कि ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी कंपनी का बढ़िया है, कंपनी लगातार बढ़िया ही काम करती हुई देखने को मिली है, और मुझे लगता है कि IOC ज़रूर यहाँ पर जो अभी दिक्कतें आई है वो आने वाले क्वार्टर्स में दिक्कतें नहीं आती हुई देखने को मिलेगी। तो यही बात इंपॉर्टेंट है, इसलिए IOC में डेफिनेटली कोई इतना नेगेटिव चीज़ नहीं दिखता है। खरीदारी अगर आप करके चले भी जाते हैं तो मुझे लगता नहीं कि लॉन्ग टर्म में आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान करके दे देगी। डिविडेंड यील्ड इतनी अच्छी कंपनी है कि जो इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए बहुत ज़्यादा शानदार नज़र आता है। तो मुझे नहीं लगता, जैसे मैंने आपको वापस से बार बार एक बात कर रहा हूँ कि आईओसी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया है। शॉर्ट टर्म में मुझे भी नहीं पता कि देखिए कहाँ मूव जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये बात है कि यहाँ ये कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिलेगी ज़रूर। ऑयल की अगर बात करते तो ज़रूर ये क्वेश्चन मन में निकल के आता है कि क्या ईवीज इंडस्ट्री में ये टिक पाएगी, तो मुझे लगता है कि कंपनी है ज़रूर इवॉल्व होती हुई देखने को मिलेगी और कंपनी बंद नहीं होगी, इतना भी मुझे लगता है कि इसमें गारंटी है, बिकॉज सरकार है, सरकार कभी बंद नहीं करने देगी कंपनी को। एंड ऐसा नहीं कि सिर्फ इनका इंडिया में काम है, काफ़ी जगह आपको देखने को मिलेगा, आईओसी के पेट्रोल पंप देखने को मिलते हैं, तो ये भी अपने आप में एक अच्छी संकेत है। तो ओवरऑल सही है, कंपनी बुरी यहाँ पे नज़र नहीं आती है। सो फ्रेंड्स, अब आईओसी का एक बार स्टॉक के चार्ट के ऊपर बात कर लेते हैं। सो ज़रूर देखिए स्टॉक के अंदर भी आपको गिरावट देखने को मिली है, जब से ये बोनस भी हो चुका है उसके बाद भी अगर आप देखेंगे तो कोई मूव इतना खास आता हुआ देखने को नहीं मिला। शेयर में एग्जैक्टली देखिए एक लेवल पे रेजिस्टेंस आता है, जो ये वाला लेवल है जो करीबन 75 के आसपास निकल के आता है, उसके आसपास बार बार टकता हुआ देखने को मिला है। एक बार गिरावट एग्जैक्टली यहाँ से होती हुई देखने को मिली थी, फिर स्टॉक में आपको गिरावट बनती हुई देखने को मिल गई, जो भी 75 का लेवल था। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि स्टॉक अपने मूविंग एवरेजेस, अगर आप 50 डे मूविंग एवरेज देखेंगे तो जरूर उसके ऊपर तो ट्रेड कर रहा है, उसके आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन 100 डे मूविंग एवरेज जो रेड में है 77 का, उसके नीचे ट्रेड कर रहा है, तो वो भी एक ऊपर में रेजिस्टेंस है, हो सकता है कि वो भी रोकता हुआ देखने को मिल रहा है। सो अगर दोस्तों उन लेवल्स को क्रॉस कर देता है फिर तेज़ी बढ़िया बनती हुई देखने को मिलेगी और फिर एक्जैक्टली जो टारगेट निकल के आएगा वो इधर का निकल के आएगा, यानी फिफ्टी टू वीक हाई के काफ़ी करीब। तो मेरी सलाह तो ये कि आईओसी के अंदर जो स्टॉप लॉस है आपको वो आगे चलना है कि करीबन यहाँ का होगा, जो एग्जैक्ट निकल के आता है मैं स्टॉप लॉस आपको बता देता हूँ, वो है करीबन इधर के लेवल का। यहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी बार सपोर्ट लिया जो है सत्तर रुपये का। सत्तर रुपये के स्टॉप लॉस के साथ कोई खरीदारी करिएगा, ऊपर में रेजिस्टेंस है पिचहत्तर सतहत्तर के, उनको अगर एक बार क्रॉस कर दिया तो मुझे लगता है कि नब्बे रुपये तक की अपसाइड तो साफ साफ खुल जाएगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.